हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इस तरह का आप instagram का अपने यूज़र नेम का कैसे क्रिएट कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं। और मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि इसको बनाने के बाद आप अपने किसी वीडियो में ऐड कैसे करोगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हम काइन मास्टर ऐप का यूज़ करेंगे। अगर आपके फ़ोन में काइन मास्टर ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में काइन मास्टर ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है। यहाँ से रेशियो सिक्सटीन रेशियो नाइन ही सेलेक्ट रखना है और आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको सबसे पहले ये ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो को सेलेक्ट कर लेने के बाद मैं अभी आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ कि ये किस तरह का वीडियो है। इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है तो पहले हम इसको कट कर लेते हैं। तो यहाँ से जो जहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है, यहाँ जो वाइट कलर सा ये ओपन होता है, इसी पर आपको लेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है, इसी पॉइंट पर। उसके बाद आपको टेक्स्ट पर क्लिक करना है और आपका जो instagram यूज़र नेम है उसको आपको यहाँ पर राइट कर देना है। तो मैं यहाँ पर instagram का अपने यूज़र नेम राइट कर, कर लेता हूँ। आप मुझे instagram पर भी फॉलो कर सकते हो इसी यूज़र नेम पर, या मेरे instagram की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसको करने के बाद आपको यहाँ से डबल ए वाले आइकन पर क्लिक करके इसका फ़ॉन्ट आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा थोड़ा सा बोल्ड फ़ॉन्ट रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब इसके बाद आपको यहाँ कलर वाले आइकन पर क्लिक करना है और आपको अपने पसंद का कोई भी कलर यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से ब्लू कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हो वाइट कलर को छोड़ के। तो अब इसके बाद इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको इस तरह से इसको स्क्रॉल करना है और इसकी साइज़ को आपको इस ये जो वाइट वाला है इसी के हिसाब से आपको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। अब इसको एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ इन एनिमेशन में जाना है और नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखेगा वाइप राइट का, आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये आपको सेलेक्ट करने के बाद अब मैं आपको प्ले करके दिखा दूं कि ये स्टार्टिंग में किस तरह से हमारा प्ले हो रहा है। अब आपको इसका एंड पोजीशन क्या रखना है कि ये जहाँ पर इस तरह से ये अंदर की तरफ आने लगता है, यही इसका एंड पोजीशन आपके टेक्स्ट का होना चाहिए। तो आप इसको, इसकी ड्यूरेशन को आप यहाँ से बढ़ा घटा सकते हो, जैसे मैं अभी आपको करके दिखा रहा हूँ। तो आपको इसकी साइज़ को इतना ही रखना है इसके टेक्स्ट का। अब इसके बाद आपको इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है और इस बार, पिछली बार आपने इन एनिमेशन में गए थे, इस बार आपको आउट एनिमेशन में जाना है और इसमें जाने के बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। पिछली बार आपने इसके लिए वाइप राइट का ऑप्शन सेलेक्ट किया था, इस बार आपको वाइप लेफ़्ट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब मैं आपको प्ले करके दिखा दूं कि ये किस तरह का हमारा बना हुआ है।
तो आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना अच्छे तरीके से हमारा प्ले हो रहा है। अब इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम यहाँ से पहले ट्रिम कर देंगे। तो यहाँ से हम इसका एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर ले रहे हैं। अब इसको कट करने के बाद मैं आपको एक बार और प्ले करके दिखा दूँ। तो ये कितना अच्छे तरीके से हमारा प्ले हो रहा है। अब आपको इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। अब ये वीडियो आपका पूरा रेडी हो चुका है। तो आपको यहाँ से कोई भी रिसोल्यूशन सेलेक्ट कर लेना है। मैं रिकमेंड करूँगा फुल एचडी के लिए। उसके बाद आपको इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। तो ये इस एक्सपोर्ट हो जाए, फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि आप अपनी किसी भी वीडियो में इसको ऐड कैसे करोगे। तो अब ऐड करने की बात आती है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कोई भी वीडियो अपना आप सेलेक्ट कर सकते हो अपनी गैलरी से या कहीं से भी। वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद जैसे मैंने यहाँ से एक वीडियो को सेलेक्ट कर लिया है। वीडियो को सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको जैसे ये वीडियो है, वीडियो के बाद आपको यहाँ पर लेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है, फिर आपको मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। अब गैलरी से जो आपने काइन मास्टर से एक्सपोर्ट किया था आपको उसको यहाँ पर ले लेना है। फिर यहाँ से क्रोमा की में आपको जाना है और इसको आपको इनेबल्ड कर देना है। तो ये जो ग्रीन कलर था ये आपका इरेज हो जाएगा। अब इसके बाद आपको इसकी साइज़ को बड़ा छोटा या आप जहाँ भी इसको एडजस्ट करना चाहते हो, इसकी साइज़ को बड़ा छोटा करके आप जहाँ भी एडजस्ट करना चाहते हो आप कर सकते हो। तो अब भी मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूँ कि कितना अच्छे तरीके से हमारा नीचे यूज़र नेम इंस्टाग्राम का एनिमेट हो रहा है। तो अब आप अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।